हेलो दोस्तों पद्मवतिस किचन में आपका स्वागत है अगर आपको रेसिपी पसंद आया तो सब्सक्राइब कीजिए और नए वीडियोस के अपडेट के लिए बेल आइकन दबाईए आज का स्पेशल रेसिपी है रोस कुकीज यह इंक्रिडियन्स है रोस कुकीज बनाने के लिए एक दो तियाई कप यानि 360 ग्राम शुगर मिक्सी में डाल के अच्चे से मिक्सी कीजिए मिक्सी किया हुआ शुगर पाउडर बाउल में डाल के बाजू में रखिए 200 ग्राम यानि एक घिसा हुआ नारियल मिक्सी में डालने के बाद 300 ml पानी डाल के अच्चे से मिक्सी कीजिए मिक्सी किया हुआ नारियल पेश्ट चन्नी में डाल के अच्चे से दबाईए नारियल दूद फिर से चाइब फिल्टर में चन्नी कीजिए नारियल दूद अब तयार है साड़े तीन कप यानि 500 ग्राम मैदा एड़ करके शुगर पाउडर एड़ करने के बाद अच्चे से मिलाईए और उस में नारियल दूद दाल के अच्चे से मिलाईए 200 एमेल पानी डालते हुए अच्चे से मिलाते रहिए दो टेबल स्पून चावल का अच्चा डाल के अच्चे से मिलाईए फिर से 200 एमेल पानी डाल के अच्चे से मिलाईए ये बैटर बनाने के लिए पूरा 400 एमेल पानी लगता है दो टेबल स्पून तिल और एक टीस्पून एलाईची पाउडर अड़ करके अच्चे से मिलाने के बाद तीस मिनट तक बाजू में रखिए स्टव को हाई फ्लेम में रखने के बाद डिफ फ्राई के लिए तेल डालिए रोस कुकी मॉल्ट को तेल में गरम होने के लिए रखिए तेल गरम होने के बाद स्टव को मीडियम फ्लेम में रखिए मौल को बैटर में तोड़ा छोड़ कर डुबा के प्लेट में टच करके तेल में रखने के बाद चाकू के मदद से रोस कुकी निकालिए रोस कुकी मौल को तेल में गरम होने के लिए रखिए रोस कुकी को दोनों साइड मीडियम ब्राउन होने तक फ्राई कीजिए फ्राई होने के बाद एक्ष्ट्रा तेल निकाल के तिशू पेपर में रखिए बनाने के समय बैटर को बीच बीच में मिलाते रहिए इसी तरह बाकी रोस कुकीस बनाई है अब क्रिस्पी और स्वादिष्ट रोस कुकीस तैयार है वीडियो देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको रेसिपी पसंद आया तो लाइक, कमेंट और शेर करिए अपने दोस्तों के साथ सब्सक्राइब कीजी और बेल आइकन दबाईए मिलते हैं अगले वीडियो में